आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे दोस्तों जलालुद्दीन मोहम्मद रूमी की। रूमी जो कि एक ऐसे पोएट हैं थर्टींथ सेंचुरी की, तेरहवीं शताब्दी के, ये एक ऐसे पर्शियन पोएट हैं, इस्लामिक स्कॉलर है, जिन्होंने दुनिया ही बदल दी। आज तक आज तक दोस्तों America, Europe, Bharat, in fact पूरी दुनिया में जो इन्होंने लिखा वो पढ़ाया जा रहा है। साथ ही साथ लोग दीवाने हो चुके हैं इनकी लिखावट के। रूमी को मोस्ट पॉपुलर पोएट बोला जाता है, पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा पॉपुलर। और आपको बता दूं, अमेरिका तो रूमी को रूमी के पीछे पागल है। अमेरिका में इन इन्होंने जो लिखा सबसे ज्यादा बिकता है। रूमी की बात करें दोस्तों तो ये सेंट्रल एशिया से आते हैं, ठीक है, पर्शिया से आते हैं, पर्शियन पोएट हैं बेसिकली। और जो सूफिज्म है रूमी ने उसको बढ़ाया। सूफिज्म की बात करें तो ये एक ऐसी ब्रांच है इस्लाम की जो किताबों से आगे जाती है, जो इंडिविजुअल को गॉड से मिला देती है, एक इंसान को भगवान से मिला देती है, उसका कनेक्शन कर देती है। लेकिन ये कनेक्शन कैसे होता है? इंडिविजुअलिटी का डिवाइन से कैसे कनेक्शन होता है? यह होता है गाना गाने से, नाचने से, चांट करने से। जो रूमी के फॉलोअर्स होते हैं, आपने देखा होगा कि वैसे गोल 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 घूमते हैं एकदम लीन होके, क्योंकि डांसिंग जो है वो एक फॉर्म है। सूफिज्म में वो एक फॉर्म है कि डिवाइन इंडिविजुअल डिवाइन से मिल गया, मतलब वो एक हो गया है। तो सूफिज्म एक तरीके से डिविनिटी की बात करता है। अब जैसे जो इब्राहिमिक रिलीजन्स हैं उसमें इस्लाम भी आता है, तीन इब्राहिमिक रिलीजन है, आपको पता ही है, उसमें क्रिश्चियनिटी, जुडाइज्म और इस्लाम आता है। तो इसमें किताबों को पढ़िए, सेक्रेड बुक्स को पढ़िए, इस्लाम में कुरान को पढ़िए, आप ईश्वर को पा लेंगे, परमेश्वर को पा लेंगे। ऐसे ही क्रिश्चियनिटी में है, लेकिन सूफिज्म आगे जाता है। सूफिज्म अलग चीजों की बात करता है, इसीलिए ये कट्टर मुस्लिमों के निशाने पे रहते हैं, ठीक है। ये डिविनिटी की बात करता है, ठीक है। सूफी संगीत बहुत फेमस है ना, और रूमी ने जो लिखा, जितने भी सूफी संत आए उन्होंने जो लिखा वही तो गाया जाता है, उसी को ही तो परफॉर्म किया जाता है। बांसुरी, फ्लूट, ये एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अलग अलग इंस्ट्रूमेंट की भी इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है सूफिज्म में। और बांसुरी एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो आपको जोड़ देता है, आप खो जाएंगे, आप खुद ही सुनिए। भगवान कृष्ण भी तो बांसुरी बजाते थे ना, वो आपको जोड़ देता है। जब आप बांसुरी की आवाज सुनते हैं ना, इतना अच्छा लगता है, आप बिल्कुल सारे दुख दर्द भूल जाएंगे।
रूमी जहां रहते थे, इनफैक्ट आज भी टर्की के कोनिया में आपको गली गली में बांसुरी मिलेगी, हर कोई वहां पे बांसुरी बजाता रहता है। फिलहाल हम सूफिज्म पे लेक्चर नहीं कर रहे हैं, सूफिज्म पे हम किसी और दिन बात करेंगे। बहुत लंबा लेक्चर होने वाला है क्योंकि रूमी को मैं काफी पढ़ता रहता हूं, ठीक है। आप पढ़ सकते हैं दोस्तों, आ, बहुत सारी वेबसाइट्स है, रेखता मैं आपको रिकमेंड करूंगा, वहां पे भी रूमी ने बहुत सारे जो उनके कलेक्शंस हैं वो सिंप्लीफाइड फॉर्म में वहां पे उन्होंने कंपाइल किए हुए हैं, तो आप आसानी से पढ़ सकते हैं, सच कोई प्रॉब्लम नहीं है। रूमी की टीचिंग्स की बात करेंगे। अब बचपन के बारे में तो इतना ज्यादा इनके बारे में लिखा है नहीं, क्योंकि ज्यादा व्याख्या इन्होंने नहीं की है। इन्होंने जो लिखा है, इनके लेक्चर ज्यादा कंपाइल किए गए हैं, इन्होंने जो बताया है वो ज्यादा, उसका ज्यादा कंपाइलेशन है। अपने बारे में इतना ज्यादा इन्होंने नहीं लिखा। ऐसा ही होता है, जो संत होते हैं ना, ये अपने बारे में नहीं लिखते, है ना, ये दुनिया के बारे में लिखते हैं। ये कैसे ईश्वर से मिलना है उसके बारे में लिखते हैं, स्पिरिचुअलिटी के बारे में लिखते हैं। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं, बहुत ज्यादा इंट्रोडक्शन हो गया। सिद्धांत को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह आप लेक्चर की पी डी एफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। दोस्तों गौरव सर ने कमाल की किताब लिखी है फेलियर टू ट्रायम्फ, आप इसको StudyIQ की वेबसाइट से प्री बुक कर सकते हैं। StudyIQ का जो ऐप है आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। हमने बहुत सारे कोर्सेज कवर किए हैं। बताना चाहता हूं दोस्तों कि यूपीएससी के हमने स्मार्ट कोर्सेज बनाए हैं और ईपीएफओ का भी कोर्स लॉन्च किया, और साथ ही साथ मैंने बहुत सारे माइक्रो कोर्स भी कवर किए हैं। यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज में आपको Gaurav sir, Mahipal sir, Prashant sir और I A S I P S ने भी कंट्रीब्यूशन दिया है। ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। तो रूमी, देखिए रूमी जो नाम है, रूमी का जन्म बारह सौ सात में हुआ था, ठीक है। ऐसा बोला जाता है कि इनका जन्म तीस सितंबर बारह सौ सात में जन्मे, ठीक है। रूमी का जो नाम है, रूमी का ओरिजिनल नाम नहीं है एक्चुअली। रूम जो है, ये जो पूरा एरिया था, आपको पता ही है, रोमन एम्पायर जो है वो पूरा एशिया तक भी था और इधर पूरे यूरोप को तो कवर करता ही था, ठीक है। तो ये जो पूरी जमीन है जो टर्की वाली है, ठीक है, तो इसको ये रूम बोला जाता था बेसिकली, ठीक है। तो यहां से ही रूमी आया, क्योंकि ये बाद में टर्की में ही, कोनिया में ही जाके सेटल हो गए थे। तो यहां से, हालांकि इनका जन्म जो है वो अफगानिस्तान में हुआ था, फिलहाल अभी हम मान लेते हैं, ज्यादातर स्कॉलर्स का यही मानना है कि इनका जन्म जो है वो अफगानिस्तान के शहर बल्ख में हुआ था, लेकिन कुछ लोग ये बोलते हैं कि इनका जन्म जो है वो ताजिकिस्तान में हुआ था, ठीक है ना। तो अभी हम फिलहाल यही मानते हैं कि इनका जन्म जो है बल्ख में हुआ था, ज्यादातर स्कॉलर्स यही बिलीव करते हैं, ठीक है। अफगानिस्तान में जन्मे, लेकिन ये सेटल कहां हुए? ये सेटल हुए आ, कोनिया में, ठीक है, जो कि टर्की में आता है, ठीक है। अब यहां पे रूमी के बारे में, हां मैं नाम की बात कर रहा था, तो जो ये नाम है, ठीक है, ये इनका ओरिजिनल नेम नहीं है। ओरिजिनल नेम इनका है जलालुद्दीन मोहम्मद बाल्खी या फिर मौलाना मौलाना भी इनको बोला जाता है। मौलाना का मतलब होता है आर मास्टर, ये भी आपको पता है, ठीक है। तो इनका जो नाम है वो है जलालुद्दीन मोहम्मद बाल्की या फिर जलालुद्दीन मोहम्मद रूमी भी इनको बोला जाता है, लेकिन शॉर्ट नेम इंग्लिश में हम इनको रूमी बोलते हैं, ठीक है, क्योंकि पूरा का पूरा इलाका जो था रोमन एम्पायर का था, रोम का था, रूम, तो इनको वहां से फिर रूमी नाम आया, ठीक है। हालांकि इनके नाम का मतलब होता है ग्लोरी ऑफ फेथ, ठीक है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं रूमी के जीवन की। मैं ज्यादा जो लेक्चर है, ठीक है, सेवेंटी परसेंट जो लेक्चर है मैं रूमी की टीचिंग्स आपको बताऊंगा कि उन्होंने क्या बताया, ठीक है, कि जिंदगी कैसी जीनी है, आप अपनी परेशानियों को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। बहुत जबरदस्त बताया है दोस्तों इन्होंने, जो एक तरीके से रास्ता बताया है कि अपनी प्रॉब्लम से कैसे इजाद पाए, वो कमाल है। आप खो जाएंगे रूमी की राइटिंग्स में, आप खो जाएंगे, ठीक है, आप किसी और ही दुनिया में चले जाते हैं। और सूफिज्म में यही होता है, जब आप सूफिज्म, सूफी संगीत या फिर जब आप ऐसे नृत्य देखते हैं, ठीक है, आप खो जाते हैं वहां पे। तो बारह सौ सात में इनका जन्म हुआ, ठीक है। पर्शियन स्पीकिंग पेरेंट्स थे, ठीक है, बेसिकली पर्शिया में ही हुआ था इनका, ठीक है, थर्टींथ सेंचुरी मतलब बारह सौ सात, बारह सौ सात में इनका जन्म हुआ। ज्यादातर जो इनकी जिंदगी थी वो सेलजुक सल्तनत में ही इन्होंने, पर्शियन सेलजुक सल्तनत में ही इन्होंने, मतलब उन्हीं का ही रूल था, तो वहां पे ही इन्होंने बिताई। अब इनके पिताजी की बात करें तो इनके पिताजी भी डिवाइन थे, वो भी स्पिरिचुअल लीडर थे, थियोलॉजिस्ट थे, ठीक है, वो भी बताते थे, पाठ पढ़ाते थे, एक टीचर थे, ठीक है, वो भी सूफिज्म से रिलेट करते थे। अब जब मंगोल्स ने, आपको पता ही, अब मैंने ये जो इवेंट है मंगोल्स का कई बार कवर किया है, मेरे कम से कम पांच से छह लेक्चर्स हैं। आप चंगेज खान की बायोग्राफी देखिएगा, मंगोल इन्वेजन्स इन्वेजन्स देखिएगा, प्लंडर्स ऑफ मंगोल्स देखिएगा, वो सब मैंने कवर किया है, ठीक है। तो इनके पिताजी का नाम था बहाउद्दीन वलाद, ठीक है। लेकिन जब मंगोल्स ने इन्वेड किया सेंट्रल एशिया को, ठीक है, तो इनकी फैमिली को फिर माइग्रेट करना पड़ा। अब जब ये माइग्रेट कर रहे थे, भाई जाहिर सी बात है छोड़ना ही पड़ेगा पर्शिया को, तो वहां पे ये अट्टार मिले, ठीक है। कुछ पोएट से रूमी बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस थे, जो कि इनके गुरु भी थे। अट्टार इनको मिले और अट्टार ने रूमी को देखते ही पहचान लिया कि इस बच्चे में कुछ दैविक शक्ति है, कुछ डिवाइन है, वो देखते ही पहचान लिया। और अट्टार ने इनको फिर अपनी, ये भी बहुत बड़े पोएट थे अट्टार की अगर बात करें, इनको अपनी बुक दी असरनामा, कि अपने सोल को, अपनी आत्मा को इस दुनिया से कैसे लिबरेट करो, वही जो हमारे यहां मोक्ष की प्राप्ति का कंसेप्ट है, है ना। तो ये चीज। उसके बाद दोस्तों हम देखते हैं कि बाद में रूमी ने फिर इन्हीं पोए जो पोएट्स थे, ठीक है, जो इनके टीचर्स थे, इन्हीं से इंस्पिरेशन लेके बहुत कुछ लिखा, ठीक है। बाहुद बहाउद्दीन जो थे वो मदरसा के लीडर थे, मदरसा चलाते थे जहां से इस्लामिक टीचिंग्स को प्रोपगेट किया जाता था। अब जब इनका देहांत हुआ तो इनके बेटे थे रूमी। रूमी उस समय पच्चीस साल के थे, ठीक है। इनका देहांत जो है वो बारह सौ बाईस में हुआ, तो पच्चीस साल के रूमी ने इनको इनहेरिट किया और मौलवी बन गए, मौलाना बन गए, मास्टर बन गए।
नौ साल तक दोस्तों, नौ साल तक रूमी ने सूफिज्म को प्रैक्टिस किया। तो दोस्तों ये कोनिया में ही सेटल हो गए। ठीक है भाई, मैंने बताया ना कि इनके पिताजी ने माइग्रेट किया था जब मंगोल्स ने इन्वेड किया था, तो कोनिया में सेटल हुए। अब कोनिया उस समय ऑलरेडी, कोनिया जो है वो सेंट्रल एनाटोलिया में लोकेटेड है, ठीक है। और यहां पे मिस्टिक्स, सूफिज्म बहुत ज्यादा प्रैक्टिस, आज भी प्रैक्टिस किया जाता है। मैंने बताया ना, आज भी आपको गली गली में बांसुरी मिलेगी, लोग यहां पे गाते हुए नजर आएंगे। सूफिज्म यहां पे आज भी प्रैक्टिस किया जाता है। और रूमी का बहुत बड़ा म्यूजियम भी है, मौलवी का बहुत बड़ा म्यूजियम भी है। तो बारह सौ पच्चीस में ये यहीं पे ही सेटल हुए और उसके बाद इन्होंने जब तक ये कोनिया में रहे तब तक ये लोगों को पढ़ाते रहे। ये इकलौते मास्टर थे, जो इन्होंने मदरसा बनाया था उसके इकलौते मास्टर थे, और लोग आते थे, बच्चे आते थे, इनसे टीचिंग्स लेके जाते थे, ठीक है ना। और बहुत ही ज्यादा इनको ज्ञान हो गया। अब उसके बाद दोस्तों इनकी मुलाकात होती है शाम से तबरीजी, जो कि एक बहुत ही ज्यादा बड़े पोएट हैं। मैं इनकी भी बायोग्राफी, इनकी भी टीचिंग्स अगर आप चाहेंगे तो शाम से तबरीजी की भी मैं टीचिंग्स कवर कर दूंगा। जब रूमी इनसे मिले तब सब कुछ बदल गया, इनके गुरु बन गए। शाम से तबरीजी जो है वो रूमी के गुरु गुरु बन गए। तो अट्टार और शाम से तबरीजी का बहुत ही ज्यादा इंफ्लुएंस था। और हम देखते हैं कि रूमी की जो राइटिंग्स है उन्होंने शाम से तबरीजी को कई जगह कोट किया है। शाम से तबरीजी की भी राइटिंग कई जगह कोट किया है, ठीक है। और उसके बाद रूमी जो है वो एक संत बन गए, सब कुछ छोड़ के सरेंडर कर दिया। और फिर इन्होंने जो लिखना शुरू किया बारह सौ चौवालीस के बाद से लेकर बारह सौ तिहत्तर तक, वो तो फिर इतिहास है। ये दोस्तों आप इसको क्या कहेंगे, ठीक है, ये सच में एक तरीके से भगवान की इतनी ज्यादा कुछ लोगों पे कृपा होती है। अगर हम रूमी की ही बात करें तो इनके ज्यादा भगवान इतने ज्यादा स्पेशल चाइल्ड थे ये कि आज आठ सौ साल बाद भी हम इनकी बात कर रहे हैं। आठ सौ साल मतलब अमर हैं ये। और ये जो वरदान है बहुत ही कम लोगों को प्राप्त होता है, आपको सरेंडर करना पड़ता है, ठीक है। अब जहां रूमी जाते थे हर कोई सरेंडर कर देता था, जैसे ही ये बोलते थे हर कोई सरेंडर कर देता, चाहे वो क्रिश्चियन हो चाहे वो ज्यूज हो। बहुत ज्यादा क्राउड्स गैदर हो जाता था इनको, इनकी एक झलक पाने के लिए, इनको सुनने के लिए, ठीक है। बारह सौ तिहत्तर में दोस्तों इनका देहांत हुआ, ठीक। अब हम इनकी टीचिंग्स की बात करते हैं दोस्तों, ठीक है। पहले इनके वर्क्स देख लेते हैं। तो अगर हम रूमी के कामों की बात करें तो वैसे तो क्वाट्रेन्स, रुबायत, ओड्स, गजल। देखिए आपको पता ही है कि क्वाट्रेन छंद होते हैं, अगर हिंदी में बात करें चार लाइंस, ठीक है, चार लाइंस में अपनी बात कह देते हैं, बहुत ही कम वर्ड्स का यूज करके सब कुछ कह देते हैं। और कपलेट्स होते हैं दोहा, ठीक है। तो हम बात करते हैं कि यहां पे रूमी जो पोएट्रीज होती हैं वो ऐसी या तो क्वाट्रेन्स होंगी, चार लाइंस की होंगी, या फिर दो दो लाइंस की होंगी, ठीक है। और उसी में जो पोएट है वो पूरी बात बता देता है और हर कोई समझ जाता है। अब उस दो लाइन और चार लाइन पे आप पूरी किताब भी लिख सकते हैं, आपको पता है कि नहीं।
हिंदी लिटरेचर में अक्सर व्याख्या करने को आता है ना, दोहों की व्याख्या करिए, इधर छंदों की व्याख्या करिए, पदों की व्याख्या करिए, है कि नहीं? तो भैया ऐसा है कि इनका जो बेस्ट नोन वर्क है वो है मातवीय मानवी, मातनवीय मानवी। अब इसमें इसको कुरान इन पर्शियन भी बोला जाता है। पर्शियन पर्शियन में तो पर्शियन लैंग्वेज में तो बहुत ही गजब काम है इनका, ठीक है। हालांकि पूरी दुनिया में फेमस है, इंडियन सब कॉन्टिनेंट हो गया, अरब, पर्शिया, टर्की, अमेरिका, जैसा कि मैंने बताया यूरोप, हर जगह इनको पढ़ा जाता है। अब इसमें सत्ताईस हजार लाइंस लिखी हैं और दोहे हैं इसमें। बेसिकली हर लाइन में दोहा, दोहे के माध्यम से इन्होंने चीजों को बताया है। उसके बाद दीवाने काबिर, दीवाने शाम से ताबरिज्म, ठीक है। अब इसमें शाम से ताबरिजी के बारे में, अपने गुरु के बारे में इन्होंने बताया है। पैंतीस हजार पर्शियंस दोहे लिखे हैं, दो हजार छंद, नब्बे गजल, उन्नीस क्वाट्रेन्स इन अरेबिक। बहुत ज्यादा इन्होंने काम किया है, कॉम्प्रिहेंसिव काम है इनका। अब हम इनकी टीचिंग्स की बात करते हैं दोस्तों, ठीक है, कि क्या बताया इन, ये जो काम है इसमें क्या बताया है रूमी ने। देखिए रूमी जो है वो प्यार की बात करते हैं, वो यूनिफिकेशन की बात करते हैं, समझ रहे हैं। इसमें कुरानिक वर्सेस भी मिलेंगे आपको, लेकिन बेसिकली यहां पे बात होती है सूफिज्म की। इंडिविजुअल को, जैसा कि शुरू में ही मैंने बताया था कि कैसे डिवाइन से कनेक्ट किया जाए, और गाइडेंस, प्रॉपर गाइडेंस देते हैं, बहुत सारी बातें बताते हैं। मैं समअप करता हूं कि क्या क्या उन्होंने बताया। सोल की बात है यहां पे, आत्मा की बात है कि कैसे आप लिबरेट हो सकते हो। ये जो दुनिया है ये एक जेल की तरह है। Are you searching for your soul then come out of your prison. ये दुनिया एक प्रिजन की तरह है और खुद भी, हमारे खुद के अंदर भी एक जेल होता है, बहुत सारे बंदिशें होती हैं। तो अगर आत्मा को खोजना है तो अपनी जेल से बाहर आ जाओ, वो नदी हो जाओ जो अल्टीमेटली समुद्र में गिरेगी। हर नदी समुद्र में गिरती है, तो वो नदी हो जाओ। जिस तरीके से नदियां समुद्र को ज्वाइन करती हैं, वैसे ही तुमको भी उस परमेश्वर को ज्वाइन करना है। यहां पे राइट और रॉन्ग कुछ समझते ही नहीं, सब हटा दो, डिफरेंसेस हटा दो। आमतौर पे दो चीज में डिफरेंस करते हैं ना, रूमी बोलते हैं सब कुछ हटा दो। There is another language beyond language. भाषा जो हम बोलते हैं उसके अलावा एक और भाषा है, another place beyond heaven and hell. नर्क और स्वर्ग के अलावा भी एक जगह है। Precious gems precious gems come from another mine. एक दूसरी खदान से खूबसूरत नगीने आ रहे हैं। And the heart draws light from another source.
किसी और जगह से आपके दिल में रोशनी आ रही है। वो क्या है? वो ईश्वर है, वो परमेश्वर है, वो अल्लाह है, जो भी नाम से आप उसको पुकारें, समझ रहे हैं? तो यानी कि कहने का मतलब यह है, छोड़ दो सब, अच्छा बुरा क्या है, परिवार और ये सब हटा दो, खुशी गम सब कुछ हटा दो, बस इतना ज्यादा विलीन हो जाओ भक्ति में, इतना ज्यादा डूब जाओ कि अल्टीमेटली आप अपने आप को पहचान लो। और अगर अपने आपने अपने आप को पहचान लिया तो आप स्वयं में ही ईश्वर हो गए, समझ रहे हैं? तो ये चीज है, इस तरीके की बात बताई है रूमी ने अपनी राइटिंग्स में। और प्यार की बात तो इन्होंने हर जगह की ही है। रूमी बताते हैं कि जब भी हम अकेले होते हैं तो हमेशा भगवान हमको रास्ता दिखाते हैं, लेकिन हमको उसको दिल से याद करना पड़ेगा। एक चीज बोलते हैं रूमी कि अक्सर हमको चीजें नहीं मिलती हैं, ठीक है, ऐसा इसलिए है क्योंकि हम उसको दिल से नहीं चाहते। वो कहते हैं ना कि अगर आपने किसी को दिल से चाहा है, वो कुछ भी हो सकता है, ठीक है, कुछ भी, आपका प्रोफेशन हो सकता है, अगर हो सकता है आप आई ए एस बनना चाहते हैं दिल से, लेकिन बिल्कुल इसमें घुस जाओ। और ये हर कोई बोलता है, अगर आपको दिल में, दिल से अगर आप किसी को चाहते हैं तो पूरी कायनात आपको उससे मिला देती है, ठीक है। तो भैया दिल से अगर आप ईश्वर को भी चाहेंगे तो ईश्वर भी आपको मिलेगा। ऐसे नकली पूजा या नकली प्रार्थना से कुछ होने वाला नहीं है, ठीक है। तो ये चीज है। फिर बताते हैं कि आ, छोटा बनना बंद करो, ठीक है, छोटा बनना बंद करो। मैं कहने का मतलब ये है कि छोटी छोटी चीजों से हम काफी ज्यादा परेशान हो जाते हैं, सेल्फ डाउट आ जाता है हम में, हर चीज में सेल्फ डाउट कि ये होगा कि नहीं होगा। लेकिन ऐसा नहीं है, यूनिवर्स ऐसे काम नहीं करता है। यूनिवर्स आपके सपने को असलियत में बदलता है। हम छोटी छोटी चीजों में लगे होते हैं लेकिन कभी भी यूनिवर्स को समझते ही नहीं है। हमारी जॉब क्या है? अब यहां से आप भागवत गीता को भी मैं कंपेयर करते हुए चलूंगा, इतने फिलोसोफर्स की मैंने बायोग्राफी रिव्यू की है तो सबको कंपेयर करते हुए चलूंगा। तो यहां पे हमारी जॉब यही है कि हमको टेंशन नहीं लेनी है, छोड़ दो सब। कभी कभी हमको छोड़ना पड़ता है, let go, लाओ की फिलोसफी, ठीक है, let go. कभी कभी चीजों को हमको छोड़ना पड़ता है, यूनिवर्स को दे दो अपने दुख अपने गम, यूनिवर्स को दे दो, वो हैंडल कर लेगा, भगवान हैंडल कर लेगा एवरीथिंग। तो छोटी छोटी चीजों पे परेशान होना शुरू बंद करो, अपने आप पे विश्वास करो। हम हर कुछ कर सकते हैं, सारी चीजें, बस समझना पड़ेगा, बस हमको अपने आप को समझना पड़ेगा। और कभी कभी let go भी करना पड़ता है, ठीक है। हमको अपने पोटेंशियल को पूरी तरीके से पहचानना पड़ेगा, तभी हम एक अच्छी और पॉजिटिव लाइफ जी सकते हैं।
जजमेंट की भी यहां पे बात करते हैं कि हम लोग बहुत जल्दी दूसरों को जज कर लेते हैं, लेकिन यहां पे रूमी बोलते हैं दुनिया को चेंज करने से पहले खुद को चेंज करो। करते रहते हैं, लेकिन सबसे पहले हमको खुद को चेंज करना पड़ेगा। और इस जजमेंट को भी जाने दो, अपने फैसलों को भी जाने दो, किसी को जज मत करो। आजकल हम देखते हैं ना, दूसरों की बुराई करने में हमारा ज्यादा ध्यान रहता है, तो क्या जरूरत है किसी को जज करने की। अपने आप को पहचानो, किसी से जज मत करो, किसी से अपने आप को कंपेयर मत करो। एक ऐसी फील्ड में जाओ, एक ऐसी स्पेस क्रिएट कर लो जो बहुत ही शांत हो, जहां सिर्फ और सिर्फ मैजिक हो, जहां आत्मा और परमेश्वर का मिलन हो, उस तरीके का स्पेस क्रिएट करो। और ये हो सकता है, हो सकता है कैसे? इनर बॉन्डिंग से, क्योंकि आपकी इनर ही बॉन्डिंग मैटर करती है। ठीक है, इनर बॉन्डिंग जो है वो एक दूसरे को जोड़ती है, एक इंसान को दूसरे इंसान से जोड़ती है। लेकिन उसके लिए आपको समझना पड़ेगा, आपको अपने आप को चेंज करना पड़ेगा, जिस तरीके से जीते हैं उसको बदलना पड़ेगा, आपके जीवन को चेंज करना पड़ेगा, चीजों को छोड़ना पड़ेगा, जुड़ना पड़ेगा यूनिवर्स से, तभी ये सारी चीजें आप समझ पाएंगे। ठीक है, कहने का मतलब यह है रू, रूमी एकदम हर चीज को, मतलब सब चीज को एक स्ट्रेट लाइन बना देते हैं। इतनी सारी चीजें हमारे दिमाग में चलती रहती है, बस स्ट्रेट लाइन, एक ही लाइन बस, बाकी अच्छा गलत क्या है भूल जाओ। अपने आप पे कभी भी सेल्फ डाउट करो भी नहीं। ठीक है, उसके बाद रूमी बोलते हैं कि वो करो जो तुमको सबसे ज्यादा पसंद हो। एक चीज होती है हमारे मन में, कुछ भी करिए आप, कोई भी प्रोफेशन, लेकिन एक चीज होती है जो हमारा दिल उसी की तरफ ले जाता है, हमको अच्छा लगता है, वही आपका असली प्रोफेशन है। जो चीज आपको अच्छी लगती है वही करो, क्योंकि अल्टीमेटली भगवान के प्लान्स होते हैं हमारे लिए, है ना, लेकिन उस प्लान को हम कैसे यूज करते हैं वो हम पे डिपेंड करता है। ठीक है, तो रूमी कहते हैं कि वही चीज करो जो तुमको अच्छी लगती है, सोसाइटी का जो प्रेशर होता है उसमें मत आओ, और अल्टीमेटली अपने गोल की तरफ काम करो, मोटिवेटेड रहो, है ना। और एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट यहां पे रूमी कहते हैं कि गाइडेंस आती है तभी जब आप किसी चीज से प्यार करते हैं। जैसे आपको, आप दिल से चाहते हैं कि आप आई ए एस हो जाए, और वो अब जैसे आप चाह रहे हैं कि म्यूजिशियन बनना, लेकिन आप आई ए एस की पढ़ाई कर रहे हैं, तो फिर आपको गाइडेंस आएगी नहीं, वो परमात्मा को कभी गाइड उस तरफ करेगा ही नहीं। जो चीज आप चाहते हैं, आपको दिल से पसंद है, आप वो करो, अल्टीमेटली आपको गाइडेंस मिलेगी। एक पर्सनली मुझे रूमी की बहुत ही बेहतरीन दोहा लगता है जो उन्होंने लिखा है, ठीक है, उसको मैं आपको, मतलब ये जो चीजें हैं मैं आपको अनुवाद करके ही बता रहा हूं, ठीक है। Heart is a blessing.
ये एक बहुत बड़ी बात कही है रूमी ने कि जो दर्द है वो कोई अभिशाप नहीं है, बल्कि हम खुशकिस्मत है कि हमको दर्द मिला है। Heart is a blessing. जब तक दर्द नहीं मिलता, कहते हैं ना टूटे दिल से ही संगीत निकलता है, टूटे दिल से ही कुछ बहुत बड़ा काम होता है। तो जब तक हमको दर्द नहीं मिलेगा, अब वो टूटना दिल आप ये मत उससे इश्क से मत जोड़ लीजिएगा, कभी भी दिल टूट सकता है। कोई इंसान फेल हो गया, दिल टूट गया। किसी ने बड़ी बेइज्जती कर दी, दिल टूट गया। कभी माता पिता बहुत ज्यादा चिल्ला देते हैं, मार पीट देते हैं, दिल टूट जाता है, ठीक है। और प्यार में तो दिल टूटता ही है। तो हम प्रूव करने के लिए नहीं, हम बहुत हो गया कि आप देखो मैं दिखा दूंगा, पूरी सोसाइटी को दिखा दूंगा, वहीं तो हमारा रियल सेल्फ आता है। डार्कनेस is your candle, कितनी बड़ी बात बोल दी है कि आपकी मोमबत्ती क्या है, अंधेरा ही आपकी मोमबत्ती है। अंधेरे से ही तो उजाला निकलेगा और वही तो उजाले हैं आप। तो ये चीज आपको समझनी पड़ेगी। हमारी जिंदगी अप्स एंड डाउन्स, हमेशा हमारी जिंदगी में प्रॉब्लम्स आती रहेगी। रूमी बोलते हैं, कहने का मतलब उनका यही तात्पर्य है कि जिंदगी में हमेशा प्रॉब्लम्स आती रहेगी, नेगेटिव स्पाइरल होगा, नेगेटिव चीजें होंगी, लेकिन याद रखना है कि इसी अंधेरे से ही उजाला निकलेगा। जो हम पेन से गुजर रहे हैं वहीं से ही हमारा असली हमारी असली शख्सियत सामने आएगी। जैसे स्वामी विवेकानंद ने पूछा था ना भगवान से कि मुझे आपने क्यों मुझे इतना दर्द दिया, क्यों मुझे आपने इतनी ज्यादा प्रॉब्लम्स दी, तब उन्होंने बोला, भगवान ने बोला कि अगर मैं तुमको दर्द नहीं देता तो तुम स्वामी विवेकानंद बनते ही नहीं, तुम एक आम इंसान होते। जब उन्होंने माता काली से पूछा था, है ना, स्वामी विवेकानंद की बायोग्राफी मैंने कवर किया, आप जरूर देखिएगा, ठीक है ना। तो ये चीज है, उस वक्त को सोचो जब सबसे ज्यादा दुखी हुए हो और उसी दुख ने ही आपको संभाला है। हम स्ट्रांग होते हैं ना, तो डार्कनेस कोई ऐसी चीज नहीं है, अंधेरा कोई ऐसी चीज नहीं है। जब दिल टूटता है, जब बहुत ज्यादा दर्द होता है तो हम अंधेरे में जाते हैं, हमारा दिमाग सही से काम नहीं करता, तो ये कोई बुरी चीज नहीं है। इससे आपको डरने की जरूरत नहीं, इसको फेस करने की जरूरत है। और यहीं से ही आपको ट्रू विजडम मिलेगा। और जब ट्रू विजडम मिलेगा तब आप अपनी आत्मा से, अपने दिल और आत्मा से प्यार कर पाओगे। और ये बोलते हैं love with heart and soul. समझ रहे हैं? सिर्फ आंखों से प्यार नहीं करना है, इंद्रियों से प्यार नहीं करना है। जब दिल और आत्मा से प्यार होता है वही असली प्यार होता है, वही असली रिलेशनशिप होती है। समझ रहे हैं? तो ये सारी बातें रूमी जो हैं वो बताते हैं, ठीक है। और लास्ट पे मैं यही बोलना चाहूंगा कि एक चीज जो और रूमी बताते हैं कि लोगों के लिए हमेशा अच्छा सोचो, बी ग्रेटफुल टू अदर्स, हमेशा दूसरों के लिए अच्छाई सोचो, क्योंकि जब आप अच्छे रहोगे तभी तो भगवान आपको गाइड करेगा। तो बुरा मत सोचो। गांधी जी ने बोला था ना, बुरा मत सोचो, बुरा मत देखो, बुरा मत कहो, बुरा मत सुनो, बिल्कुल वही हो जाओ। तो ये लेक्चर था दोस्तों रूमी पे, I hope आपको पसंद आया होगा। मैंने उनकी टीचिंग्स बताई हैं, ठीक है। आप इनकी राइटिंग्स को पढ़ सकते हैं, बहुत सारी वेबसाइट्स में है। अगर आप चाहेंगे तो मैं इनके किताबों का रिव्यू कर दूंगा, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन फिर दोस्तों वो एक अलग ही लेक्चर हो जाएगा, फिर वो कविताओं का ही लेक्चर हो जाएगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए, जैसे सिद्धांत अग्निहोत्री।